राक के धेर पे क्या शोला बयानी करते एक किस्से की वला कितनी कहानी करते हो गया होगा बंदाजा तुम्हें भी मूदी क्या हशर होता अगर तुम भी शैतानी करते महारो मेरा जीवन भी समारो जो हमला करने आए उसको महारो भाई एक तुफानी मौज है पूरी कौम भी फौज है अब देख ली सारी दुनिया ने हमारी बहादुरी अब तश्रीफ ला रहे बाद से चौधरी हमारे चाने बालो आप सब को हमारी दरब से आप लोगों के जी अधर देखें आज कैसी ड्रैसिंग ऐसे नहीं बनती कैसे बनती यह बताए नहीं कम आठ गैंटे सर के अंदर किनू नचोड़ने पड़ते हैं मोसन भाई क्या बात है तोला ले दे बेंड डांसर लग रहे जी वाके मोसन सब्सक्राइशन दे कुली यह और यह अगर कुली यह दे साथा संदूग लाई यह अगर कुछी कुली ने कम कीता है मैं ना से कुली ने लोकी करें दे समान असी आप चोकलांगे साथे बच्चे अगर यह वी कोई एक फैशन है क्यों आप बताइए मोसन कुछ आप अपने डिफेंस में कहना चाहेंगे हाँ हाँ क्यों ने यार मतलब कोई तो करेगा ने यह वाला फैशन भी मस्कीन जोगी लाग रहे हैं जो मस्कीन जोगी सापन कह रहे हैं मेरी फिलम देखिया आपने मेरी फिलम देखिया वी जे पर लाते हैं अज के पहले मेमान को तालो के पाकिसान दारी के इनसाफ से और वो भी खैबर पक्तून खुआ के अंदर मिनिस्टर हैं पर रूरल ड्वेलिप्मेंट इलेक्शन और लोकल गवर्मेंट जनाब शाराम खान तरकई पिशावर से वहां दूसरी मेमान आईवी हैं कराची से अक्टर हैं और कमाल बात यह है कि यह हमेशा नेगटिव रोल ही करती है ऐसा क्यूं होता है इनसे ही जानेंगे प्लीज वेलकम मौतरमा हिरा हुसेन प्लीज वेलकम तो देशो जर शाराम भाई मैंने जब से आपका नाम सुना है मैं क्या कोई भारी भरकम जे जवान जे उने ने पाउने दो केंटे लागे मैं शेर बनाया है गो तुसी मेरतों ही मारे निकले तो जेर सबाइए ज़र तो खैर गई है अदम हायात मगर सितम जरीफ बड़ी बेरुखी से गुजरी है ये न पूछो के हकूमत ने क्या किया सौ दिन ये पूछो के बाकी जो गुजरी खुशी से गुजरी है गैस ते बिजली पानी को नी गुर्बत मुलक चो जानी को नी गुर्बत मुलक चो जानी को नी पंच साल हकूमत करो तब दीली ता डिकलो आनी को नी खरली जिन्दगी में आस बर दो बेरुखी हमसे दूर कर दो तमारी नजरों में इतना बुरा हूं हिबा तो अपनी आखें किसी को अडिनेट कर दो जियो कैसर पिया जियो कैसर पिया इन में से तीसरा तो अपलाए नहीं करता आपके ओपर तो आप दो का जवाब दे सकते हैं मैं वैसे ये दूसरे का जो है जी जी पांच साल शुकर है अलहाबनुलिल्ला तारीक इंसाफ ने खैबर पक्तुनख़ा में हकूमत की डिलिवर किया टू थर्ड मेजॉरिटी लेके आए तारीख में पहले कभी नहीं हुआ तारीख लोगों ने रकम किया और तारीक टू थर्ड मेजॉरिटी के साथ तारीक इंसाफ आएगी ये कमिट्मेंट है आपके साथ लेकिन माशाला आपकी बातें बड़ी हैं से चोटी है ऐसे लगता किसे ने ओट दिया है सिंध बलोचस्तान से फिर भी उमीद नहीं आए नहीं उद्धर भी होगी इंशालला यहां के प्रफॉर्मेंस देख के लोग इंशालला वहां पे और देखें पंजाब में अभी पहली दफ़ा तारीक इंसाफ की हुकुमत आई है लोगों को जब अभी सेयत इंसाफ प्रफॉर्मेंस नहीं किया और बेतरी आएगी साथगी आ रही है सिंप्लिसिटी है प्रोटोकॉल कम है लोगों की जिंदेगियों में बेतरी लाना जो है तारीक इंसाफ की प्रियॉर्टी और इसमें खान साब बड़े पर्टिकुलर यह विल्कुलिक फैक्ट है कि वाक्स पहले देखा हुआ है जी बलकुल देखा हुआ है जो को पहर चला कर आपने यहां पर आना इस वॉट वर्यू थोट्स मुझे बड़ा डर लग रहा था शो में आने से बहुत जाद मुझा को राइगा जाता है आज आपका मुझा को चोड़ लगी यह पर आपकी जोट लग और हमारे जो तीन शेर बोले जाते हैं इनिशली गेस्ट की खुशी में अगेम की परफॉरमस यह एक मिनट मेरी एंट्री होगी दूसरा मिनट और इमके शेर होगे तीसरा मिनट तो बाकी हम जो 35 मिनट करते हैं वो आप कब देखेंगा उसमें फेर हम शामिल होते हैं अगर इनका यही जवाब दो मेरेट है आ आप जब भी आते हैं कही नज़र आते हैं तो आड़िख आपके साथ होते हैं आज अची तब दीली है अच्छी आचिस अच्प जर्मनी गए हैं किसी प्रोग्राम के हवाले से आपके पास भी तब दीली है शायद उनके पास भी उदर को जर्मनी सब्सक्राइब की इस वक्त नहीं है वापस जब आएंगे पूछेंगे आप मुछेंगे आप मुछे एक बाप बता है शाराम यह बन अव डोस पीपल जो के औरिजिनली पी टी आई में नहीं थे ठीक है और आप की अपनी पार्टी थी जिस के जिरी आप पॉलिटिक साथ के अब वहला जमाना यहाद आता है जो पहला डेर साल था जिसमें आप नहीं थे तरीक इंसाफ में नहीं थे लेकिन मेरी अपनी पार्टी थी उसका मैं चेर्मेंट था चार पांच एम पी ए थे एक हैमेने था बसलों खैबर पुछ उसी शेख रशीद से नहीं शेख परशीद का और मेरा कंपारिजन तो खेर वो बड़े लीडर है लेकिन मैनिफस्टो सोच फिकर सारी पाकिस्तान की थी जब दोजार तेरह में गवर्मेंट में आए तारीक इनसाफ का मैं वाहिद कोईलेशन पार्टनर था वाकीद भी थे कोई डिमांड नहीं थी उसूलों पे कोईलेशन में आए क्यूंकि मुझे यकीन था कि खान साफ का मैंने सुना भी था और आतिफ और लेड़ी पीटी आई में थे इस फरामली तो मुझे पता था बहुत सारी चीजों का तो उन्होंने हमें देखा जाना हमारे काम को हमने उनको और फिर मैंने रेलाइस किया क कर रहा हूँ चोटे स्केल पे कर रहा हूँ खान साफ और ताहरीक इन्साफ मुलकी और दुनीया के लेवल पे कर रहे हैं तो क्यूंच काज एक है, मिशिशन एक है, वह है पाकिस्तान पाकिस्टान की लोगों की बलाई, और खान साफ नहीं का एक जब पर मिल shares निन्हांग म पहले मैं समझता हूँ कि एक संसेर लीडर है इम्राइन खान दिल में दर्द है पाकिस्तान के लिए और इस मुल्क की बेतरी के लिए वो काम करना चाहते हैं और मैंने पिछले पांच साल में बगेर काम के उनसे कोई मैसेज और जब भी कोई सपोर्ट रही क्योंके हल्थ मेरे पास था रोजाना अब स्ट्राइपस होती थी मसले थे मैं जब मैसेज करता था कॉल करता था अब कहते थे जहां पर मिरी ज़रूरत है माऊंगा तुमारे साथ स्टैंड लूँगा तुमने जोटी काम करना है पीछे नहीं हटना और पूरी सपोर्ट आपके ये सपोर्ट मैंने और कहीं पे न सुनी है न देखी है काम के अलावा आप मेसेज नहीं करते खान साथ काम के अलावा कोई एमे जोक आया फावर्ट कर दिया वो सामने जब बैटते हैं तो जोक शोटना उद्रों स्टीफ है ता अडरो जाना गलती हिए आप अरड कर दे और फॉर्ण डिलीट कर दे लिए उन में एक चीज़ हो बड़े ऐट काम के ही अवाले को प्रिकॉल है और बाकी कैशूल है गफशब भी लगाते है उनकी बात से अप अगरी भी करते है डिसेग्री भी करते है वो आपसे कभी अग्री करते हैं बड़ी फ्री डिसकेशन होती है तो मैंने एक चीज तैरीक इंसाफ में देखी है खान साफ के साथ खुसूसां बाकी लीडर्स को भी सुना है बाकी पार्टी के मेंबर्स मैं दोस्ते सारे एक दूसरे को जानते है कि वोपे बोलने का जियादा रिवाज नहीं है खान साफ भी खुल खुल के बाद करते है एक और दे इना ननने शपल कर देता इना का खान साफ तीज़े श़ादी क्यों की घरा मुझे आप वोट्षोल डालती है जी और जिस पार्टी को आपने डाला था वो जीत गई और आप खुश हैं बहुत जादा बहुत जादा खुश हैं बिलकर जबरदस तो मुझे ये बताईए कि ये क्या वज़ा ठहरी कि आप कोमिशन नेगेटिव रोली दिया जाता है ये पहला सवाल थे पूरा कंप्लीट कर सब्सक्राइब करें वे थे इम्रान सहाब इम्रान समाइल अच्छा जब वो जीते थे और उसके बाद में बरकत में पीए से वो गवर्नर बन गए तो हमारे बहनोई ने भी उनको ये दिया था जी उनको नहीं है आप क्या सिरना चाहरे थे नहीं माशालला बहन तो यह तो भी उसी पार्टी को वोट दिया या जी बिल्कुल दीया और खुश है यहां पर हमारे पास इंडुस्री से आपके मेमान होते हैं तो वह कहते हैं कि जी हम कुछ नहीं हैं मेंगा ही हो गई इस तरह की बाते टेक्स बहुत जादा हैं हमारी इंडुस्री को रेक्नाइज निं को देखने का और हम लोग जो वेट कर रहे हैं तबदीली का कि तबदीली का आएगी मैं सिच्वेशन को इस तरह से देखते हूं कि अगर कोई आप जोक मारेंगे आप लोग अगर कोई जिम जॉइन करता है ठीक है आपके अंदर पेशन्स होगा तो आपको रिजल्ट्स नजर तो उस तरह से तबदीली नहीं आती है हर चीज़ में टाइम लगता है लगता है ठीक जिचिम जॉइन करने के बद्द सब्द्र आपके वोटर भी कितने आप जसे हैं हमारे जो सपोर्टर्स है वासे वो बिल्कुल उनको ख्लार्टी है कि 70 साल का गर्ण इमरान खान 6 महीने में साफ नहीं कर सकते इसको आप ग्रैजूली लेंगे ट्रैक पे आ रहे हैं इंवस्मेंट आ रही है पहली दफ़ा पाकिस्तान और पाकिस्तानियों पे किसी ने स्टैंड लिया है साथी अरब के कैदियों के बारे में साथी प्रिंस से किसी प्राइम मिनस्टर ने इसनी ओपनली बात की है ये तो मैंने अपनी उमर में कभी नहीं देखा है अनिसली आप में I don't know शराम साब को बता रही थी ऐलिया कि मुझे ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान का ख्याल रखने वाला कोई आया है after a very long time पाकिस्तान का ख्याल रखने वाला कोई आया है अब सानहाए तर्द सुनाते चले गए एदीजे हम जो आए तो गाते चले गए आए बिना में बतने यहां जितने भी लीडर को ही बदर को लूट किखाते चले गए एक हम है कि जब हूरियस के बास्ते अब तक हर एक कही सास निभाते चले गए चले गए हाए मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास तो वालेट नहीं है मैं तो आजे जो मैंने उमीज भी नहीं दी